Hi friends, study with Shipra में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं कलमी साग पर निबंध। तो चलिए जानते हैं आज इस निबंध में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कलमी साग का परिचय, फिर कलमी साग की खेती, कलमी साग में मौजूद पोषक तत्व, कलमी साग के स्वास्थ्य लाभ, कलमी साग को पकाने के तरीके, कलमी साग का पर्यावरणीय महत्व और अंत में इस पूरे निबंध का निष्कर्ष के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कलमी साग एक हरा पत्तेदार सब्जी है जो भारतीय उपमहाद्वीप में व्यापक रूप से उगाई जाती है। इसे करेमू, कर्मी, केरमुआ, नारी आदि नामों से भी जाना जाता है। अंग्रेजी में इसे water spinach कहते हैं। यह पानी में या गीली मिट्टी में लता के रूप में उगता है। इसका तना खोखला तथा पत्ता हरा और लंबा होता है। इसके पत्ते तथा तने दोनों ही खाने योग्य होते हैं। कलमी साग की खेती आमतौर पर नदी, तालाब या अन्य जलमग्न क्षेत्रों के पास की जाती है। यह साग पूरे वर्ष भर उगाया जा सकता है, लेकिन मानसून के मौसम में इसकी खेती अधिक की जाती है। इसके पौधे तेजी से बढ़ते हैं और कम समय में तैयार हो जाते हैं, जिससे यह किसानों के लिए लाभदायक फसल बन जाती है। कलमी साग में प्रचुर मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं। इसमें iron, calcium, phosphorus, vitamin A, vitamin C और फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यह शरीर के लिए आवश्यक एंटीऑक्सीडेंट भी प्रदान करता है, जो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाता है और हमारे शरीर को बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। कलमी साग स्वास्थ्य के लिए अत्यंत लाभकारी है। इसके सेवन से एनीमिया की समस्या दूर होती है, क्योंकि इसमें आयरन की उच्च मात्रा होती है। यह हड्डियों को मजबूत बनाने में सहायक है और हृदय रोगों से बचाव करता है। इसके नियमित सेवन से पाचन तंत्र में सुधार होता है, जिससे शरीर के विषैले पदार्थों को बाहर निकालने में मदद मिलती है। कलमी साग को विभिन्न प्रकार से पकाया जाता है। इसे साधारण भाजी के रूप में बनाया जा सकता है या फिर इसे दाल और अन्य सब्जियों के साथ मिलाकर पकाया जाता है। इसे आमतौर पर हल्के मसालों के साथ पकाया जाता है ताकि इसके प्राकृतिक स्वाद को बनाए रखा जा सके।
कलमी साग न केवल पोषण के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि पर्यावरण के लिए भी लाभकारी है। यह जल स्रोतों को साफ रखने में मदद करता है और मिट्टी के कटाव को रोकता है। इसके पत्ते और जड़ें जल में मौजूद हानिकारक तत्वों को सोख लेता है, जिससे पानी की गुणवत्ता में वृद्धि होती है। कलमी साग एक अत्यंत लाभकारी और पोषक तत्वों से भरपूर हरी पत्तेदार सब्जी है। इसका नियमित सेवन स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है। इसके विभिन्न स्वास्थ्य लाभ और पर्यावरणीय महत्व इसे एक महत्वपूर्ण फसल बनाता है। अतः हमें आह, अपने आहार में कलमी साग को जरूर शामिल करना चाहिए, ताकि हम इसके अद्वितीय स्वास्थ्य लाभों का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।